हेलो गाइज, मैं हूं Vicky और एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे इस चैनल Vicky ki classes में। और आज हम यहां पर करने जा रहे हैं 6.2 थ्योरम। तो 6.2 थ्योरम में यहाँ पर हमसे क्या कहा गया गया है, if a line divides any two sides of a triangle in the same ratio then the line is parallel to the third side. यहाँ पर हमसे पहले से गिवन है कि हमें ये मालूम है कि जो साइड का रेशियो है वो क्या है, इसमें इक्वल है। ए, अब देखो इसको कुछ नाम देने जा रहे हैं हम, इसको हमने नाम दिया ए, इसको डी नाम दे दिया और इसे ई नाम दे दिया। और यहाँ पर हमसे ये कहा गया है कि A D upon D B और A E upon E C ये आपस में क्या है, इक्वल है, साइड का रेशियो यहाँ पर इक्वल है। तो जो हमें गिवन है हम लिखने जा रहे हैं यहाँ पर, हमें यहाँ पर गिवन है A D divide by D B equal to A E divide by E C, ये हमें इसमें क्या है, गिवन है। और हमें इसमें प्रूफ क्या करना है, शो that, इसमें हमें शो करना है कि ये जो डी ई जो लाइन है और बी सी जो लाइन है, डी ई और बी सी ये दोनों आपस में कैसे हैं, पैरेलल हैं। तो डी ई पैरेलल है बी सी के, ये हमें प्रूव करना है, ठीक है ना। और इसको प्रूव करने के लिए हमें इसमें कुछ अपने से कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। कंस्ट्रक्शन, अब कंस्ट्रक्शन में हम क्या करने वाले हैं, वैसे हमें प्रूफ तो डी ई और बी सी को पैरेलल दिखाना है, तो हम अपने से एक लाइन ड्रॉ करने वाले हैं जो हम कहने वाले हैं कि ये जो लाइन है वो बी सी के कैसे आपस में पैरेलल है। तो मैंने इसको नाम दिया डी एफ, ठीक है। तो कंस्ट्रक्शन में हम यहाँ पर ये लिखने वाले हैं कि जो डी एफ है वो पैरेलल किसके, बी सी के, ठीक है नी। और जब ये line D F B C के पैरेलल होगी तो यहाँ से एक बात और निकल के आ रही है कि इनमें साइड का रेशियो क्या होगा, इक्वल। यहाँ पर हम थेल्स फॉर्मूले का यूज कर सकते हैं, D F divide by A D divide by D B equal to A F divide by F C, ठीक है। अगर हम ये कंस्ट्रक्शन करते हैं तो उसके साथ ही यहाँ पर ये थेल्स फॉर्मूले लग जाती है हमारी। तो ये तो चलो कंस्ट्रक्शन हो गया। उसके बाद हमें अब करने जा रहे हैं हम इसको प्रूफ, इसको प्रूफ करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो गिवन है हमें, हम उसका यूज करने वाले हैं। हमें गिवन क्या है, हमें गिवन है A D upon D B equal to A E upon E C. ये कहाँ से लिखा हमने, गिवन से। तो इसको हम इक्वेशन नंबर वन ले दे रहे हैं।
उसके बाद जो हमने बाई कंस्ट्रक्शन जो किया है यहाँ पर, by construction, by construction D F parallel क्या था हमारा बी सी, ये हमने कंस्ट्रक्शन किया था। इसी के साथ हमें क्या मिला था यहाँ से, A D divide by D B equal to A F divide by F C. तो ये हमने कंस्ट्रक्शन से किया था, ये इसको हमने बोल दिया इक्वेशन नंबर टू, ठीक है ना। अगर ये इसके पैरेलल है तो A D upon D B और A F upon F C आपस में क्या जाएँगे, इक्वल हो जाएँगे। अब from equation one and two, from equation one and two हम क्या लिखने वाले हैं यहाँ पर, देखो दोनों का लेफ्ट हैंड साइड क्या है, अगर आप ध्यान दोगे इसमें तो ए डी ये दोनों का लेफ्ट हैंड साइड क्या है, इक्वल है। अगर लेफ्ट हैंड साइड अगर इक्वल होगा तो राइट हैंड साइड क्या हो जाएगा, इक्वल। तो हम यहाँ से ये लिख सकते हैं इसमें A E divide by E C is equal to A F divide by F C. ये A E upon E C है और A F upon F C है, ये आपस में क्या होने चाहिए, इक्वल। इसके बाद हम इसमें दोनों साइड, दोनों साइड ऐड करने वाले हैं one, adding both side one, ठीक है, दोनों साइड हमने वन क्या करना है इसमें ऐड कर देना है। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि A E divide by E C plus one equal to A F upon F C, A F upon F C plus one, ठीक है नहीं। अब इसके नीचे भी वन है और इसके नीचे भी क्या है, वन है, ठीक है नहीं। तो यहाँ पर हम ले लेंगे इसमें एलसीएम, ठीक है नहीं। एलसीएम लेने पर जो हमारा आएगा वो आएगा हमारा एलसीएम इसमें ई सी आएगा। एलसीएम लेफ्ट में एल ई सी एलसीएम आएगा तो वन का मल्टीप्लाई ए ई से करेंगे तो ए ई ही आएगा इसमें equal to O plus plus अब ई सी का मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो ई सी ही आएगा इक्वल टू, अब इस तरफ एलसीएम क्या जाएगा हमारा एफ सी, और वन का मल्टीप्लाई ए एफ से करेंगे तो ए एफ ही आएगा, ए एफ प्लस, और एफ सी का मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो एफ सी आएगा। अब इसको हमें डायग्राम पे फोकस करना है कि डायग्राम पे ये कहाँ पे लिखा हुआ है, A E, A E plus E C, E C, in A E plus E C को अगर जोड़ेंगे तो क्या आएगा, ए सी आएगा। तो ये हमने लिख दिया यहाँ पर ए सी और डिवाइड बाय कितना है ई सी इक्वल टू। अब देखो इसके बाद हम इसके बाद देखो A F plus F C, A F ये है और एफ सी ये है। अब इन दोनों को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, ए सी, ये आ गया हमारा ए सी और नीचे क्या है हमारा एफ सी, ठीक है नहीं। अब देखो यहाँ पर ऊपर क्या है, ए सी ए सी दोनों जगह है, दोनों जगह क्या लिखा है, ए सी ए सी, तो ए सी से ए सी क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ए सी से ए सी कैंसिल हो जाएगा। तो अब देखो क्या मिलेगा अपने को, इसके बाद मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ नीचे, तो ऊपर यहाँ पर जो मिलेगा मैं, तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ इस बार, ए सी से ए सी कैंसिल हो गया तो यहाँ मिलेगा वन ऊपर और नीचे क्या मिल जाएगा ई सी इक्वल टू, वो भी ए सी से ए सी कैंसिल हो गया तो वहाँ ऊपर वन बचेगा और नीचे एफ सी। अब यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे हम, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा ई सी या फिर एफ सी, एफ सी का मल्टीप्लाई वन से तो एफ सी आ जाएगा, एफ सी इक्वल टू क्या मिल जाएगा, ई सी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये ऐसा मिल जाएगा। अब देखो ये जो है ना, ये कुछ चीज़ें हमें शो करता है। ये जो एफ सी है और ई सी है, एफ सी और ई सी, इस ये दोनों आपस में कैसे हैं, इक्वल है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो, जो डी ई पॉइंट है वो उसमें जो एफ पॉइंट है वो यहाँ ना होकर ये ई के ऊपर ही होना चाहिए। कहने का मतलब अगर मैं एफ सी को फोर बोल दूँ, फोर सेंटीमीटर, तो ई सी को भी क्या बोलूँगा, फोर, क्योंकि दोनों के बीच में क्या लगा, इक्वल, मतलब दोनों की जो मेजरमेंट है यहाँ से वो क्या है, सेम है। तो अगर एफ सी, एफ सी अगर चार सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे है और ई सी को भी क्या होना पड़ेगा, चार डिस्टेंस के, चार डिस्टेंस पे होना चाहिए। ये तभी हो सकता है कि जो ये जो डी एफ लाइन है वो यहाँ ना होकर वो डी ई के ऊपर होगी। तो हम यहाँ पर ये कहना चाह रहे हैं कि जो ई पॉइंट है एंड एफ पॉइंट है वो एक दूसरे के ऊपर क्या करना चाहिए, कॉन्साइड करना चाहिए, कौन कॉन्साइड होने चाहिए, ठीक है नहीं। और इसके बाद देखो हम अब क्या करने वाले हैं। अब क्योंकि हमने डी एफ को, डी एफ को पैरेलल बोला है किसके, बी सी के, बाय कंस्ट्रक्शन, ठीक है नहीं। कंस्ट्रक्शन में हमने इसको क्या बोला है कि ये जो लाइन है वो इसके कैसी है, पैरेलल है। अब क्योंकि ये जो लाइन है वो अब इसके ऊपर है, ये यहाँ पर प्रूफ हो चुका है, ठीक है नहीं, ये यहाँ पर प्रूफ हो चुका है कि ये दोनों आपस में कैसे इक्वल है, मतलब ये लाइन इसके ऊपर होनी चाहिए, कौन साइड करनी चाहिए, ठीक है नहीं, कौन साइड करनी चाहिए। और जब ये इसके पैरेलल होगी, अब क्योंकि ये इसके ऊपर है तो इसके नीचे वाली लाइन भी इसके क्या होगी, पैरेलल ही तो होगी। तो हम अब यहाँ से ये लिख सकते हैं कि D E जो है वो हो गई पैरेलल किसके, बी सी के। डी ई जो है वो पैरेलल हो गई है बी सी के, क्योंकि ये लाइन इसी के ऊपर है और ये लाइन इसके क्या है, पैरेलल है। तो इस डी ई को भी बी सी के कैसा होना चाहिए, पैरेलल होना चाहिए। तो ये यहाँ पर ये वाली प्रमेय भी क्या हो गई है हमारी, प्रूफ्ड हो चुकी है, ठीक है। तो ये था इसमें 6.2 थ्योरम। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम करेंगे 6.3 थ्योरम। Okay, bye.